आज ट्रिग्नोमेट्री का एक क्वेशन सॉल्व करते हैं जो कि बहुत एजी है लेकिन स्टुडेंट्स को बहुत डिपिकर लगता है और सॉल्व नहीं कर पाते हूं लोग इसको साइन स्क्वेर की पावर क्यूब लगा देते हैं यह एक्समोनेट्स से टू थी दा सिक्स हो जाएगा इसको कॉस टू को स्क्वेर थीटा उसका पावर थी ठीके सुल्ट्स यह इसको ऐसे ही रहने देते हैं साइन फोर थीटा एन कॉस फोर थीटा और प्लस वन इकोल टू इकोल टू जीरो तो हमको प्रूब करता है वे लह इसको हम सॉल्व कर रहे हैं ठीक है स्टूरेंट्स अब देखिए एक क्यो प्लस बी क्यो आपने आइडिटी पड़ी थी नाइन्थ में यह थी आइडिटी एक एक प्लस बी एन इंटू ए स्क्वार प्लस बी स्क्वार माइनस एबी यह आइडिटी हम यूज़ करेंगे यहां पर देखिए इसका क्यों करेंगे इसको इसको आइडिंटी देखिए यह पूरा होगे हमारा यह पूरी पार्ट यह है और पूरा पार्ट भी है देखिए स्टूरेट एक यह प्लस बी क्यो तो फिर ए प्लस बी आजागा यानि कि साइन थीटा प्लस कॉस थीटा आएगा और फिर multiply में a square यानि कि sin यहाँ पे sin square theta and cos square theta है तो sin square का square क्या आगा? sin square का square 4 sin 4 theta plus cos square का square cos 4 theta minus a b a क्या है? sin square theta sin square theta and cos square theta plus 1 फिर से एक बन देखें minus 3 sin 4 theta plus cos 4 theta ठीके, students this is going to be 1 because identity है sin square theta plus cos square theta equal to 1 तो हम यही वाले identity put कर देंगे इसमें, value put करेंगे इसकी, तो 2 into 1 यह तो 1 ही हो जाएगा, तो 2 इसके बाद यह वाले equation लिखतेंगे, sin 4 theta plus cos 4 theta minus sin square theta cos square theta and minus इधर 1 plus 1 भी था, 3 sin 4 theta plus cos 4 theta and plus 1 इसको फर्दर solve करेंगे, 2 sin 4 theta plus 2 cos 4 theta minus 2 sin square theta cos square theta and minus, इसको भी open करेंगे bracket को, 3 sin 4 theta plus 3 cos 4 theta, this is minus हो जाएगा इदर, minus है and plus 1, अब देखिए 3 sin 4 theta, 3 sin 4 theta minus का है and 2 sin 4 theta, तो यह ऐसे लिख देखिए है तो, 2 sin 4 theta plus का है, minus 3 sin 4 theta plus cos 2 cos 4 theta minus 3 cos 4 theta, minus 2 sin 4 theta, cos 4 theta plus 1, ठीके students, अब देखिए, इनको इनको, plus minus कर देना है addition and subtraction कही है तो, तो, minus sin 4 theta and minus cos 4 theta, देखिए, इसमें से minus sin 4 theta आएगा और इसमें से, इसको solve करने से, minus cos 4 theta आएगा and minus 2 sin square theta, cos square theta plus 1, minus को, कमन निका लेंगे, तो, sin square 4 theta plus cos 4 theta, minus 2 sin square theta, cos square theta, यह bracket लगाएंगे, plus 1, यहाँ पर plus आएगा, यह minus को कमन निका लेंगे, तो, सारे अंदर plus हो जाएंगे, तो, यह देखिए, यह तो, identity बन रही है, a4 plus b4 plus 2a square b square, यह तो, यहाँ आएगा, a2 plus b square कर होल स्कोर, यहाँ, minus sin square theta, plus cos square theta, का होल स्कोर, यहाँ पर 1, अब देखिए, यहाँ पर, स्टुदियंट, sin square theta, and cos square theta, इको दो रही है, और यहाँ पर भी वही है, तो, हमको क्या, पर्दर स्वल करेंगे, तो, क्या मिलने वाला है, बेटा, minus 1, इसके, इसकी जगे में, हम, minus 1 लिकेंगे, and plus 1 था ही, हमारे पास, इसको cancel करेंगे, और आजाएगा, हमारे पास, 0, which is equal to rfs, ठीक है, students?